हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल ask class में। आज की इस वीडियो में संस्कृत के 30 गेस्ट सब्जेक्टिव प्रश्न बताएंगे और ये जो 30 गेस्ट सब्जेक्टिव प्रश्न है ये आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। और इस 30 गेस्ट सब्जेक्टिव प्रश्न में से बहुत सारे प्रश्न आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा में आने वाले हैं और इसका पीडीएफ हम बिल्कुल फ्री में देंगे और लास्ट में हम आपको बताएंगे कि इसका पीडीएफ आपको कहां से डाउनलोड करना है। तो वीडियो को प्लीज़ आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा। तो आइए शुरू करते हैं पहले नंबर प्रश्न से। तो पहला नंबर प्रश्न है कि महाविद्यालय में प्रवेश के बाद राम प्रवेश किस प्रकार के अध्ययन में लीन हो गए। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि महाविद्यालय में प्रवेश के बाद राम प्रवेश किस प्रकार के अध्ययन में लीन हो गए। आइए देखते हैं अगला प्रश्न दो नंबर। दो नंबर प्रश्न है कि स्वामी दयानंद को मूर्ति पूजा के प्रति अनास्था कैसे हुई थी। ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि स्वामी दयानंद को मूर्ति पूजा के प्रति अनास्था कैसे हुई थी। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तीन नंबर। तीन नंबर प्रश्न है कि उन्नति की इच्छा रखने वाले मनुष्यों को क्या करना चाहिए। ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि उन्नति की इच्छा रखने वाले मनुष्यों को क्या करना चाहिए। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चार नंबर। चार नंबर प्रश्न है कि मध्यकाल में भारतीय समाज में फैली कुरीतियों का वर्णन अपने शब्दों में करें। ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पाँच नंबर। पाँच नंबर प्रश्न है कि मंगलम पाठ के आधार पर आत्मा का स्वरूप बताएं। ये काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि मंगलम पाठ के आधार पर आत्मा का स्वरूप बताएं। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छः नंबर। छः नंबर प्रश्न है कि संस्कार कितने होते हैं और कौन-कौन। ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि संस्कार कितने होते हैं और कौन-कौन। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सात नंबर। सात नंबर प्रश्न है कि वीरेश्वर का स्वभाव कैसा था। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि वीरेश्वर का स्वभाव कैसा था। आइए देखते हैं अगला प्रश्न आठ नंबर। आठ नंबर प्रश्न है कि राजशेखर ने पटना के संबंध में क्या लिखा है। ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न नौ नंबर। नौ नंबर प्रश्न है कि आलस कथा पाठ में धूर्तों की पहचान कैसे हुई। ये काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि आलस कथा पाठ में धूर्तों की पहचान कैसे हुई। आइए देखते हैं अगला प्रश्न दस नंबर। दस नंबर प्रश्न है कि कणस्य दान वीरता पाठ के लेखक कौन हैं, कर्ण किनके पुत्र हैं और उन्होंने इंद्र को दान में क्या दिया। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। आइए देखते हैं अगला प्रश्न ग्यारह नंबर।
ग्यारह नंबर प्रश्न है कि कौन कौन से विदेशी यात्री पटना आए थे? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि कौन कौन विदेशी यात्री पटना आए थे। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बारह नंबर। बारह नंबर प्रश्न है कि आर्य समाज की स्थापना किसने और कब की? आर्य समाज के बारे में लिखे, ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तेरह नंबर। तेरह नंबर प्रश्न है कि कर्ण की कवच और कुंडल की विशेषता क्या थी? ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौदह नंबर। चौदह नंबर प्रश्न है कि पाटलिपुत्र को शिक्षा का प्राचीन केंद्र क्यों माना जाता है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि पाटलिपुत्र को शिक्षा का प्राचीन केंद्र क्यों माना जाता है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पंद्रह नंबर। पंद्रह नंबर प्रश्न है कि भीखन टोला कैसा गांव था? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सोलह नंबर। सोलह नंबर प्रश्न है कि सिख संप्रदाय के लोगों के लिए पटना नगर क्यों प्रसिद्ध है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि सिख संप्रदाय के लोगों के लिए पटना नगर क्यों प्रसिद्ध है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सत्रह नंबर। सत्रह नंबर प्रश्न है कि देवता लोग किस देश के गुणगान करते हैं और क्यों? ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि देवता लोग किस देश का गुणगान करते हैं और क्यों। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अठारह नंबर। अठारह नंबर प्रश्न है कि विश्व अशांति के कारण क्या है? यहाँ पे आपको बताना है कि विश्व में अशांति के क्या कारण है। ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उन्नीस नंबर। उन्नीस नंबर प्रश्न है कि सभी जनों की देशभक्ति कैसी होनी चाहिए? ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बीस नंबर। बीस नंबर प्रश्न है कि करमवीर कथा से हमें क्या शिक्षा मिलती है? ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इक्कीस नंबर। इक्कीस नंबर प्रश्न है कि पथिका वृद्ध बाघ की बातों में क्यों आ गया? ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बाईस नंबर। बाईस नंबर प्रश्न है कि भारत महिमा पाठ के आधार पर भारतवर्ष की वर्णन करें। ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको भारत महिमा पाठ के आधार पर भारतवर्ष का वर्णन करना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तेईस नंबर। तेईस नंबर प्रश्न है कि भारत भूमि कैसी है तथा यहाँ किस प्रकार के लोग रहते हैं? ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौबीस नंबर। चौबीस नंबर प्रश्न है कि असहिष्णुता का कारण और निवारण बताएं। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको असहिष्णुता के कारण और निवारण बताना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पच्चीस नंबर।
पच्चीस नंबर प्रश्न है कि स्वामी दयानंद ने समाज के उद्धार के लिए क्या किया? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है यह आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि स्वामी दयानंद ने समाज के उद्धार के लिए क्या किया। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छब्बीस नंबर। छब्बीस नंबर प्रश्न है कि आलशाला में आग लगने पर क्या हुआ? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सत्ताईस नंबर। सत्ताईस नंबर प्रश्न है कि भगवान बुद्ध ने पटना के संबंध में क्या कहा था? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि भगवान बुद्ध ने पटना के संबंध में क्या कहा था। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अट्ठाईस नंबर। अट्ठाईस नंबर प्रश्न है कि पथिका को फंसाने के लिए वृद्ध बाघ ने क्या तर्क दिया? ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उनतीस नंबर। उनतीस नंबर प्रश्न है कि नदी और विद्वान में क्या समानता है? ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। आइए देखते हैं अंतिम प्रश्न तीस नंबर। तीस नंबर प्रश्न है कि व्याघ्रपथी कथा पाठ के पांच वाक्यों में परिचय दे। ये काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आप लोग तीस प्रश्नों को देख चुके हैं और बिल्कुल इसी प्रश्न में से आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा में प्रश्न आने वाले हैं। अब हम यहाँ पे आपको बताएंगे कि इसका पीडीएफ आप लोग कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो सभी के फ़ोन में होता है क्रोम, तो उस क्रोम को आपको क्या करना है, ओपन कर लेना है। अब इसके सर्च बॉक्स में आपको लिखना है ask class, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं ए एस के और फिर C L A double S. यहाँ पे हम ask class लिख के सर्च कर देंगे और जैसे ही सर्च करेंगे यहाँ पे देखिए लिखा हुआ आ जाएगा ask class. तो इस पे आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है और जैसे ही क्लिक कीजिएगा यहाँ पे आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट पे पहुँच जाइएगा और यहाँ से आप लोग टेस्ट दे सकते हैं। तो इस टेस्ट पे आप लोग क्लिक कीजिएगा और यहाँ से आप लोग लेटेस्ट टेस्ट दे सकते हैं। यहाँ पे भौतिकी का भी टेस्ट चल रहा है। अभी पंद्रह मिनट में यहाँ पे आपदा प्रबंधन का हम टेस्ट लेने वाले हैं और यहाँ पे लगभग पाँच सौ अस्सी बच्चों ने टेस्ट दे दिए हैं। बस आपको यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे अपना नाम लिखना है। जैसे हम यहाँ पे एक नाम लिख देते हैं, आप लोग अपना नाम लिखिएगा और यहाँ पे नेक्स्ट कीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए प्रश्न आ जाएगा। यहाँ पे आप लोग तैंतीस प्रश्न हैं और तैंतीस प्रश्न का आप लोग टेस्ट दे सकते हैं। और यहाँ से आप लोग देखिए लिखा हुआ है डाउनलोड पीडीएफ, इस पे आपको क्लिक करके आप लोग पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम डाउनलोड पीडीएफ पे क्लिक करेंगे। तो अभी देखिए इसका पीडीएफ हम अपलोड नहीं किए हैं, तो अभी जस्ट पाँच मिनट के अंदर इसका पीडीएफ हम अपलोड करेंगे। यहाँ से आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए हिंदी के तीस गेस्ट सब्जेक्टिव प्रश्न दे चुके हैं, सामाजिक विज्ञान के पचास गेस्ट सब्जेक्टिव प्रश्न दे चुके हैं, विज्ञान के पचास गेस्ट सब्जेक्टिव प्रश्न दे चुके हैं और यहाँ पे बहुत सारा पीडीएफ अपलोड कर चुके हैं ऑब्जेक्टिव का भी, तो वो भी आप लोग पढ़ सकते हैं। और आपको अगर लेटेस्ट अपडेट पढ़ना है तो थोड़ा सा आपको नीचे आना है।
और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है बिहार बोर्ड ने बताया अंतिम समय में क्या पढ़ना चाहिए, जल्दी देखो। तो यहाँ पे आप लोग क्लिक करके आप लोग लेटेस्ट अपडेट पढ़ सकते हैं और क्या पढ़ना है ये सभी हम यहाँ पे लिखते हैं, तो आप लोग यहाँ पे क्लिक करके आप लोग पढ़ सकते हैं। अगर आपको बोर्ड एग्जाम में कॉपी कैसे लिखना है तो यहाँ पे आप लोग पढ़ सकते हैं कैसे लिखा जाता है कॉपी, और बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन कहाँ से आता है तो यहाँ से आप लोग पढ़ सकते हैं। Thank you for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। Take care and bye.